Hello students, welcome back to all of you. आज हम बात करते हैं कि लास्ट वन मंथ अगर आपका एग्ज़ाम का रहता है तो आपको रिवीजन के लिए क्या strategy लेनी चाहिए, कैसे आप मैनेज कर सकते हैं तीनों बुक्स को। और क्योंकि किसी किसी यूनिवर्सिटीज़ में जो सिलेबस है वो तीन बुक्स से ज़्यादा भी हो सकता है और कम भी हो सकता है, ठीक है। तो हम ये यहाँ पे डिस्कस करेंगे कि अगर लास्ट वन मंथ आपके पास है तो आप रिवीजन कैसे करेंगे। जिन बच्चों ने अभी पढ़ना स्टार्ट करा है, टेंशन नहीं लेना है, डरना नहीं है, क्योंकि काफ़ी सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो जनवरी से पढ़ना स्टार्ट कर चुके हैं अपने इवन सेमेस्टर्स के लिए। तो जिन्होंने अब पढ़ना स्टार्ट किया है वो केवल सिलेक्टेड चैप्टर्स करेंगे, तभी आप अपना कंप्लीट कर पाओगे एग्जाम टाइम तक। बट जिन्होंने अभी एक बार सिलेबस को कंप्लीट कर दिया है, सारे सिलेबस से गो थ्रू हो चुके हो, तो अभी आपको करना है रिवीजन। और रिवीजन के लिए सबसे बेस्ट तरीका होता है पास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर्स। अगर पास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर उठा के देखिएगा, अगर आपके पास नहीं है तो अपनी बुक ओपन करो और उसके पीछे गिवन होते हैं, कितने भी पुराने हो, चाहे 2012, 13, 14, 15, क्योंकि अगर आपके पास ओल्ड बुक है ना तो ओल्ड ही क्वेश्चन पेपर्स मिलेंगे। ओके, न्यू बुक है तो न्यू के अकॉर्डिंग कर सकते हो। कोई पेपर कितना भी पुराना है, सिर्फ आपका वहाँ पर जो है वो सिलेबस मैच करना चाहिए। जब से हमारा एग्ज़ाम पैटर्न चेंज हुआ है, यानी एनुअल सिलेबस से जब सेमेस्टर में आप चेंज हुआ है, तब से लेकर के आप कोई भी क्वेश्चन पेपर कर सकते हैं। सबसे ज़्यादा बेनिफिट क्या होता है क्वेश्चन पेपर करने का, काफ़ी बच्चों को ये माइंड में है ना एक शक सा रहता है, खुद पे ही शक रहता है कि इतना ज़्यादा हमने पढ़ लिया फिर भी यूँ लगता है, डर लगता है कि पता नहीं हम ये क्वेश्चन पेपर में बैठकर कर पाएंगे या हमारे मार्क्स कितने आएंगे। ओवरऑल सोचने लग जाते हैं, पता नहीं हमारे मार्क्स कितने आएंगे, कितने हमारे परसेंटेज रहेगी। पासिंग मार्क्स तो बिल्कुल आ जाएंगे, इतने पढ़ने वाले बच्चों को पास करना कोई बड़ी बात नहीं है, बट एग्ज़ाम में जो आपकी परसेंटेज है वो भी बहुत मायने रखती है। और जो बच्चे सीरियसली बहुत मेहनत करते हैं उनके लिए परसेंटेज तो बहुत ज़्यादा मायने रखती है। तो यही आपको डर अगर निकालना है तो पास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर करो। डिवाइड कर लीजिए अपने तीनों बुक्स को। आप, हम वन मंथ की बात कर रहे हैं, अगर आपके पास थ्री बुक्स हैं तो आप हर एक बुक को टेन डेज देंगे, हर एक बुक को टेन टेन डेज दोगे, ठीक है। पैरेलल लेकर चलोगे ना तो मुझे लगता है कि अगर आप तीनों बुक्स को पैरेलल लेकर चलोगे तो मैनेज कम कर पाओगे, फोकस कम होगा। एक चैप्टर को अगर हम एक बार निपटा लें कंप्लीट को तो उस पर ज़्यादा हमें बेनिफिट मिलेगा, बजाय कि हम एक चैप्टर की एक एक्सरसाइज आज कर रहे हैं, फिर हमने दूसरी बुक उठाई उसकी एक्सरसाइज हम एक आज निपटा रहे हैं, फिर हमने तीसरी बुक उठाई उसी दिन हम तीसरी बुक का फर्स्ट चैप्टर की फर्स्ट एक्सरसाइज कर रहे हैं। इसके बजाय आप ऐसा करो, एक बुक का एक चैप्टर एक दिन में निपटा दो, वो ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा और उसकी जो, उससे आपके जो कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे वो ज़्यादा टाइम तक आपके माइंड में स्टेबल रहेंगे, ठीक है। तो टेन डेज़ में आप यहाँ पे यूनिट्स डिवाइड करोगे, फोर यूनिट्स आप डिवाइड करोगे, है ना। चार यूनिट हमारे पास है, तो टेन डेज आपके पास है तो एक दिन एक्स्ट्रा रखो, मतलब एक यूनिट यहाँ पे हमारे पास है फोर यूनिट्स, है ना, आपको डिवाइड करना है। वैसे अगर हम टू टू डेज लेते हैं तो क्या होगा कि दो दिन हमारे पास बच रहे हैं, तो आप ऐसे करोगे यूनिट टू यानी कि दो यूनिट्स आप फाइव डेज में कवर करो, ठीक है। लास्ट टू यूनिट्स जो unit number third and fourth रहेगी, ये first and second unit, third and fourth unit, ये अगेन फाइव डेज में कवर करो, ठीक है। इसमें ऐसा कोई बंदिश नहीं है कि भाई पाँच दिन में एक दिन आपने बहुत ही ज़बरदस्ती काम कर लिया और एक दिन आप बिल्कुल फ्री हो गए हो। हमें इनको भी डिवाइड करना पड़ेगा। यहाँ पर आप ऐसा कर सकते हैं कि चार आपके पास फाइव डेज़ हैं तो आप एक यूनिट को टू डेज़ दीजिए, एक यूनिट को टू डेज़ दीजिए। अगर फिर भी यहाँ पे आपको लगता है कि एक दिन मेरे पास बच गया तो पीछे का और कुछ आप इन्हीं यूनिट्स में से कर सकते हो, या फिर एक दिन आप रेस्ट कर सकते हो, ठीक है ना। तो इस टाइप से लेकर चलना है हमें। यहाँ पर जब आप हम बात कर रहे हैं कि आपको फर्स्ट यूनिट, अब फर्स्ट यूनिट में पढ़ना क्या है, पूरा का पूरा पढ़ने बैठोगे तो बहुत टाइम लग जाएगा। थोड़ा थोड़ा बेसिक पढ़िए, फिर मैंने अभी बताया आपको पास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर कीजिए, उसी से आपका जो हो ऑलमोस्ट चैप्टर कवर हो जाएगा। ओके, तो हमें क्योंकि एक यूनिट को टाइम देना है दो दिन का, है ना, और एक यूनिट में मैक्सिमम थ्री चैप्टर्स हो सकते हैं। चार होंगे तो वो बहुत ही छोटे छोटे होंगे उनमें से, या मिनिमम अगर हम कहें तो दो चैप्टर भी हो सकते हैं, राइट। तो बहुत ही कम टाइम में बहुत ही ज़्यादा सिलेबस आप कर पाओगे अगर आप इस टाइप से डिवाइड करते हैं तो। ओके, अगर मैं यहाँ पे देखती हूँ कि मुझे टू डेज मिलते हैं मुझे एक यूनिट कवर करने के लिए, है ना, और एक यूनिट में दो और थ्री चैप्टर यानी टू और थ्री चैप्टर्स हो सकते हैं, है ना। तो टू और थ्री चैप्टर्स अगर हम देखेंगे तो इसमें टू डेज मेरे पास है, दो चैप्टर है, तो एक दिन में एक चैप्टर निपटा दो, ठीक है, वो ज़्यादा सही रहेगा आपके लिए, बजाय कि आप दोनों यूनिट्स के यानी दोनों चैप्टर्स की एक्सरसाइज लेकर बैठेंगे। ओके, इसके बाद ये फर्स्ट बुक की हमने बात की, इसी टाइप से आप टेन डेज में आपने सेकंड बुक कर सकते हो, इसी टाइप से टेन डेज में आप अपनी थर्ड बुक कवर कर सकते हो। इसके साथ साथ आप ये भी देखिएगा, जब आप चैप्टर को पढ़ रहे हैं तो आपको देखना है कि जब मैं स्टार्टिंग में मैंने इसको पढ़ा चैप्टर को, तो वहाँ पर मुझे सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम किस क्वेश्चन में आ रही थी। हमेशा टिक करके रखना होता है, पेंसिल ले लीजिए, साथ साथ में जो आपको लगता है कि ये इंपॉर्टेंट थिंग है या इंपॉर्टेंट नोट्स हैं या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको लग रहा है तो उसको टिक करते जाइए, क्योंकि एग्ज़ाम टाइम में भी हमें दो से तीन दिन का टाइम ही मिलता है, या ज़्यादा मिल जाएगा तो चार से पाँच दिन का मिल जाएगा, और आपको पूरे तीनों बुक्स रिवाइज़ करने होते हैं। तो वो ये जो टिक है ये आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे जब आप एग्ज़ाम टाइम में रिवाइज़ कर रहे होते हो।
Clear that point? तो यहाँ पर अगर आपने एग्ज़ाम पेपर को यानी पास्ट क्वेश्चन पेपर को बैठ के करके देख लिया, और हाँ अगर आपके पास एक दिन एक्स्ट्रा बच जाता है, जैसे मैंने यहाँ पे बताया कि पाँच दिन है, चार दिन में आपने दो यूनिट कवर कर लिए और आपके पास एक दिन बच जाता है यहाँ पे, तो आप पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने की कोशिश कीजिएगा with in time. Clear that? इससे आपको ये भी पता चलेगा कि जब मैं नेक्स्ट यूनिट करूँगा या नेक्स्ट यूनिट करूँगी तो मुझे कहाँ ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है, बिना रिवाइज़ किए मुझे कहाँ ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है, तो उस पर हम फोकस कर सकते हैं कि ये आ, मेरा पॉइंट वीक है, तो अभी जो मेरे पास नेक्स्ट फाइव डेज़ हैं तो मुझे इस चैप्टर का ये टॉपिक फिर से बहुत अच्छे से करना पड़ेगा। ठीक है जी। तो इस टाइप से करेंगे ना तो आप एग्ज़ाम में जब आप बैठेंगे तो आपका माइंड सेट हो चुका होगा कि एग्ज़ाम तो मैंने पहले ही कर लिए हैं। पहले करके देखने का मतलब प्रैक्टिस करने का यही बेनिफिट होता है कि जब हम एग्ज़ाम टाइम में जाते हैं, एग्ज़ाम टाइम जब हम कर रहे होते हैं क्वेश्चंस को, तो वहाँ पर वो पैटर्न हमें अजीब नहीं लगता है, हमें नया नहीं लगता है, हमें ऐसा लगता है कि हम इससे फैमिलियर हैं, हम ये कर चुके हैं, आराम से कर लेंगे, मैनेज कर सकते हो आप। एक तो आपका जो जिस भी स्टूडेंट को जो लगता है कि एग्ज़ाम का फोबिया जिसको हम कहते हैं, या फिर ऐसा लगता है कि भाई पता नहीं परसेंटेज कितना आएगा, इतना ज़्यादा पढ़ लिया तो भी परसेंटेज आएगा नहीं आएगा, इस टाइप से नेगेटिव थिंकिंग आती है, तो उसको आप पॉजिटिविटी में चेंज कर सकते हो अगर आप ये strategy फॉलो करते हैं तो। फिर भी लगता है कि आपको कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जिनको मैं अभी भी नहीं कर पा रही हूँ या नहीं कर पा रहा हूँ, तो उनको आप अलग निकाल दीजिए। और जैसे ही, क्योंकि ये तो वन मंथ हमने कहा, हो सकता है कि आपके पास वन एंड हाफ मंथ हो, ठीक है ना, तो उस टॉपिक को आप बाद में लीजिएगा। हाँ, इम्पोर्टेंट चैप्टर्स को कंप्लीट अभी करना है, मतलब उनमें से हमें नहीं छोड़ना है कुछ भी। इम्पोर्टेंट चैप्टर्स मैं आपको बता चुकी हूँ, यूनिट वाइज आप किसी भी यूनिवर्सिटी से बिलोंग करते हैं, मैं सभी के इंपॉर्टेंट चैप्टर्स बता चुकी हूँ यूनिट वाइज, तो उनको तो आपको बिल्कुल करना ही करना है। अगर वहाँ से कोई टॉपिक लगता है कि ये मेरा वीक है तो उसको इन्हीं दिनों में कंप्लीट करेंगे, आगे के लिए नहीं छोड़ेंगे। अंडरस्टैंड? तो ये strategy फॉलो कीजिए और देखिएगा कितना आराम से आप एक महीने में सिलेबस कवर कर पाओगे और बिना किसी बर्डन के। हमें पता है इन टेन डेज़ में मुझे एक बुक करना है, इन टेन डेज़ में सेकंड बुक करना है और इन टेन डेज़ में मुझे थर्ड बुक को कवर करना है, तो माइंड में प्रेशर नहीं रहता है। ऑलराइट, और जो भी इम्पोर्टेंट चैप्टर्स के आप इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस देख रहे हैं, अगर आपके पास पास्ट क्वेश्चन पेपर नहीं है तो new era maths application download कीजिए, वहाँ पर फ्री कंटेंट आपको शो करेगा। कंबाइंड कोर्स ओपन करो या फिर सिंगल जो भी आपकी बुक है उसका कोर्स ओपन करो, वहाँ पर जितने भी क्वेश्चंस डाले गए हैं फ्री कंटेंट आपको शो करेगा, वो सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो कि आपके एग्जाम के लिए बेनिफिशियल होंगे और यूनिट वाइज आपको मिलेंगे, तो आपको करने में भी बहुत आसानी होगी, मतलब ऐसे चूज़ नहीं करना पड़ेगा ये इस चैप्टर का ये इस चैप्टर का है। तो यूनिट वाइज क्वेश्चंस आपको मिलेंगे, आप उन क्वेश्चंस को भी प्रैक्टिस कर सकते हो, वहाँ से भी उन क्वेश्चंस को ले सकते हो। वो सारे के सारे क्वेश्चन जो पास्ट क्वेश्चन पेपर से ही लिए गए हैं, तो वहाँ पर आपको 20 से 25 क्वेश्चन या फिर हो सकता है 30 क्वेश्चन भी आपको एक एक यूनिट में मिल जाएंगे। उनको करने से भी आपका बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा। तो अच्छे से ट्राई कीजिए, अच्छे से कॉन्सेप्ट को क्लियर कीजिए और बहुत ही पॉजिटिविटी के साथ आप रिवीजन कीजिए। डेफिनेटली एग्ज़ाम में आप छक्के छुड़ाएंगे, बहुत अच्छे आपके एग्ज़ाम जाएंगे। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स को मैं जानती हूँ जो एप्लीकेशन में पढ़ रहे हैं और जो ऑलमोस्ट 99% मार्क्स गेन कर रहे हैं। तो ये कोई जादू नहीं है, ये सिर्फ पढ़ने का और टाइम मैनेजमेंट का ही सिस्टम होता है। तो बहुत ही अच्छी तरीके से पॉजिटिविटी के साथ अगर आप मेहनत करेंगे तो डेफिनेटली आप भी कर पाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। बाय, टेक केयर।